जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अंकित है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं themes NCERT के थीम फोर या आप कह लें चैप्टर फोर की थिंकर बिलीफ एंड बिल्डिंग। तो पहले हमने ये तीन थीम कंप्लीट कर लिए हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी हमने कवर किया है और ये थीम फोर अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, अगर बात करें themes NCERT के रेलेवेंस की तो सिविल सर्विसेज में यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं देखने को मिलते थे, लेकिन इस बार पैटर्न कंप्लीटली चेंज हो गया है और तीन चार सवाल जो है वो डायरेक्टली themes NCERT से देखने को मिले, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है because इस बार History के क्वेश्चन काफ़ी कम आए थे। तो ये चीज़ है। इसके अलावा अगर आप सिविल सर्विस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो अब आपको ये बुक ज़रूर पढ़नी है, आसानी से आप कवर कर लेंगे because facts जो हैं वो कम ही हैं और फैक्ट पे ही आपको मेनली फोकस करना है। इसके अलावा अगर आप C D S, C A P F, E P F O इनके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो मस्ट है फिर, या स्टेट पी एस सीज में भी ढेर सारे सवाल जो है directly themes N C E R T से ही देखने को मिलते हैं। तो अच्छे से आपको ये कवर करना है और जैसा कि हम करते आ रहे हैं हर चैप्टर के साथ में हम UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी कवर करेंगे। ये इसका लास्ट चैप्टर है, इसके बाद ये पूरी बुक कंप्लीट हो जाएगी, बट ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे 600 BC से लेकर 600 AD, यानी ये इन हज़ार सालों में क्या-क्या कल्चरल डेवलपमेंट देखने को मिले। अब देखिए, चैप्टर का नाम बहुत यूनिक है, थिंकर यानी विचारक, बिलीफ यानी मान्यताएं और बिल्डिंग यानी इमारतें। तो किस तरीके से ये इन हज़ार सालों में जो सोसाइटी में बदलाव देखने को मिले बिलीफ के कारण या थिंकिंग के कारण या आप यूँ कह लें फिलोसॉफी के कारण, किस तरीके से आर्किटेक्चर वगैरह प्रभावित हुआ, इन सभी चीज़ों के इंटरकनेक्शन को हम समझने वाले हैं। तो यहाँ पर भी वही बात बताई गई है कि हम इसमें पढ़ेंगे फिलोसोफर्स के बारे में और इस दुनिया को उनके समझने के प्रयास के बारे में, किस तरीके से उन्होंने इस दुनिया को समझा, और सबसे ज़रूरी बात कि उन्होंने जब ओरल या रिटन टेक्स्ट को कंपाइल किया तो इसमें आर्किटेक्चर और स्कल्पचर में भी इसका प्रभाव देखने को मिला। इस आइडिया और बिलीफ वाले एक्साइटिंग वर्ल्ड को इंक्लूड करने के लिए बुद्धिस्ट, जैन, ब्राह्मणिकल टेक्स्ट, कई तरीके के सोर्सेज हिस्टोरियन ने अपनाए हैं और बहुत सारे मोन्यूमेंट और इंस्क्रिप्शन, इन चीज़ों के इस्तेमाल से भी समझने का प्रयास किया गया है। देखिए, सबसे पहले हम सांची के बारे में बात करेंगे। हम सबने सांची के बारे में सुन रखा है। तो जैसा कि आपको पता है, सांची भोपाल से, भोपाल के ही पास है, ट्वेंटी माइल्स नॉर्थ ईस्ट में। और सांची की सबसे खास बात क्या है, सांची का the great स्तूपा, जिसमें आपको बुद्धा के स्टेचूज देखने को मिलेंगे और एक एंशिएंट गेटवे देखने को मिलेगा। अब सबसे पहले ये अलेक्जेंडर कनिंघम के नज़र में ये चीज़ देखने को मिली और जो र्यून्स अपीयर हुए ये बहुत इंटरेस्टिंग लगे मेजर अलेक्जेंडर कनिंघम को। अब अगर आपको मेजर अलेक्जेंडर कनिंघम का नाम याद आ रहा है तो पहले भी हमने कवर किया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रिवाइज कर लेते हैं दोबारा। ये क्वेश्चन सीडीएस में भी पूछा गया, ईपीएफओ 2017 का भी सवाल है। Who was the first director general of the Archaeological Survey of India? तो ये काफ़ी बड़ी, आप देखें History के पर्सपेक्टिव से तो एक काफ़ी मेजर रोल इन्होंने निभाया है अलेक्जेंडर कनिंघम ने। तो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम, ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है।
तो कनिंघम ने इस जगह को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व किया, इन ड्यून्स को बहुत केयरफुली ऑब्जर्व किया और इसके बाद ड्राइंग वगैरह बनाई इस जगह की, डिसाइफर करने की कोशिश की इंस्क्रिप्शन को, और बहुत सारे प्रयास इनके द्वारा किया गया। अभी देखिए, मैंने आपको जब थीम्स NCERT के स्ट्रेटजी बताई थी किस तरीके से आपको कवर करनी है किसी भी एग्जाम के लिए, मेनली हालांकि ईपीएफओ के लिए हमने कवर किया था, तो मैंने आपको कहा था कि बुक वगैरह अगर कुछ नए देखने को मिलते हैं तो उन्हें आप ध्यान रखें। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे, फ्रॉम शाहजहां बेगम नवाब ऑफ भोपाल, तो भोपाल के नवाब शाहजहां बेगम के द्वारा ये लिखा गया। और यहाँ पे देखिए क्या बताया गया, ताजुल इकबाल तारीख भोपाल, बेसिकली ये, अ, हिस्ट्री ऑफ भोपाल, अ, बुक है, ये ट्रांसलेट भी की गई एस डी बास्टो के द्वारा, बट इस बुक का नाम आप ध्यान रख सकते हैं या इसे हाईलाइट कर लें, तो अगर आप एक दो बार पढ़ लेंगे, अगर इनसे क्वेश्चन बनता है तो फिर आप आंसर कर पाएंगे। तो ये चीज़ें थोड़े हाईलाइट्स होते हैं। हालांकि यूपीएससी में कम पूछे, यूपीएससी के एग्जाम्स में पूछे जाने की उम्मीद कम है, बट स्टेट पीएससी में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब नाइनटीन सेंचुरी के यूरोपियन ने बहुत इंटरेस्ट दिखाया सांची के स्तूप में। इनफैक्ट जो फ्रांसीसी थे इन्होंने प्रयास भी किया कि शाहजहां बेगम की परमिशन ली जाए और ईस्टर्न गेटवे को ले जाया जाए, ताकि फ्रांस के म्यूजियम में रखा जा सके। और बहुत बार इंग्लिश मैन ने भी प्रयास किया कि इस तरीके की चीज़ें की जाए, बट फिर एट the end ये सेटिस्फाई हो गए कि प्लास्टर कैस्ट कॉपी ही बनाई जाए और ओरिजिनल जो चीज़ है वो साइट पे ही रहे। यहाँ पे बहुत बड़ा प्रयास जो है भोपाल के रूलर्स का देखने को मिलता है सांची के स्तूप को प्रिजर्व करने में। शाहजहां बेगम और उनके सक्सेसर सुल्तान जहान बेगम, इन्होंने बहुत सारा प्रयास किया, मनी भी प्रोवाइड करी ताकि प्रिजर्व करके रखा जा, जा सके। और यही वजह है कि जॉन मार्शल ने भी अपने इंपॉर्टेंट वर्क्स में काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन सुल्तान जहान को दिया है। तो अगर ये स्तूपा कॉम्प्लेक्स सर्वाइव किया है तो इसमें बहुत बड़ा योगदान है भोपाल के रूलर्स का। अब ये इमेज है, ये हम सबने ऑलरेडी कई बार देखी है ना। बहुत सारे सवाल हैं। पहला तो ये कि सिग्निफिकेंस क्या है इस मॉन्यूमेंट का, दूसरा तो ये कि माउंट जो बनाए गए इनमें क्या है, तीसरा तो ये कि स्टोन जो है इसके चारों ओर वो क्या है, दूसरा तो ये कि किन्होंने इस चीज़ को, इस कंस्ट्रक्शन को बनाया होगा या इसके लिए पेड किया होगा। इसके बाद अगला सवाल ये है कि ये डिस्कवर कब किए होंगे, किए गए होंगे। तो इन चीज़ों को समझने के लिए हम वन बाय वन एक्सप्लोर करने वाले हैं चीज़ें। तो ईयरली बुद्धिस्ट ट्रेडिशन के बैकग्राउंड को पहले हम समझेंगे। देखिए, सबसे पहले अगर हम समझें फ-, मिड फर्स्ट मिलेनियम बीसीई के टाइम पीरियड को, स्पेशली अगर हम बात करें सिक्स सेंचुरी बीसीई का टाइम पीरियड, तो वर्ल्ड के लिए ये एक टर्निंग पॉइंट था, एक तरीके से रिलीजियस अपहीवल का समय था और हर जगहों पे हमें Thinkers की इमरजेंस देखने को मिलती है। जैसे ईरान में जरथुस्त्र हैं, या चाइना में अगर हम देखें तो कोंग जी हैं, सोक्रेटिस, प्लेटो और अरिस्टोटल जो है ये ग्रीस में देखने को मिलते हैं। महावीर और गौतम बुद्ध हमें पता है, महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध इंडिया में। तो इसी तरीके से दुनिया के हर हिस्सों में Thinkers की इमरजेंस होती है।
तो इन थिंकर और फिलोसोफर का मुख्य प्रयास होता है कि ह्यूमन बीइंग और कॉस्मिक ऑर्डर के बीच के रिलेशनशिप को समझना या एग्जिस्टेंस की जो मिस्ट्रीज हैं उन्हें समझना। ये वो समय था जैसे मैंने बताया सिक्स सेंचुरी वाला टाइम पीरियड, हमें पता है कि महाजन पद का टाइम पीरियड होता है। और महाजन पद का टाइम पीरियड होने का क्या मतलब है कि रूलर्स जो हैं ये स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं, नए नए किंगडम्स स्थापित किए जा रहे हैं और न्यू सिटीज़ का डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, जिसमें मेजर रोल किसने प्ले किया था। जैसे अगर हम मगध किंगडम की बात करें तो मगध किंगडम सबसे पावरफुल कैसे बनता है, बिकॉज ऑफ द कई सारे फैक्टर्स है, जिसमें एक फैक्टर माना जाता है कि फॉरेस्ट एरिया के सामने था, दूसरा फैक्टर ये माना जाता है कि जो आयरन वगैरह आयरन टूल्स इनकी डिस्कवरी हो गई, राइट। तीसरा तो ये कि एलिफेंट्स वगैरह आसानी से मिल जाने लगे। तो एक स्ट्रॉन्ग किंगडम की जो नींव होती है, जैसे किले बनाना और सेना को स्ट्रॉन्ग करना, ये चीज़ें सही तरीके से प्रोवाइड हो पाई और इस वजह से मगध जो है ये एक इंपॉर्टेंट सेंटर, इंपॉर्टेंट महाजन पद के रूप में उभर करके आता है। अब देखिए सबसे पहले बात करते हैं वैदिक ट्रेडिशन के अंदर। जैसे सबसे पहले हमें पता है कि अर्ली वैदिक ट्रेडिशन में नाम आता है ऋग्वेद का, और जो ऋग्वेद है ये 1500 से लेकर 1000 बीसी के बीच कंपाइल किए गए हैं। इनमें क्या है तो मंत्रास हैं, हाइम्स हैं, किनके प्रेज में, तो वेरियस वैरायटी ऑफ डाइटीज़ के प्रेज में, स्पेशली अग्नि, इंद्र और सोम देवताओं के प्रेज में, तारीफ में। अब ये चेंट किए जाते थे सेक्रीफाइसेस के टाइम में, जब लोग प्रे प्रे करते थे कैटल के लिए, सन के लिए, गुड हेल्थ के लिए या अपने लंबे जीवन के लिए। देखिए स्टार्टिंग में तो जो सेक्रीफाइसेस हैं ये कलेक्टिवली परफॉर्म किए जाते थे, बट अगर उसके बाद हम देखें जैसे थाउजेंड बी सी से फाइव हंड्रेड बी सी के बाद तो बहुत सारे जो सेक्रीफाइसेस हैं ये हेड के द्वारा परफॉर्म किए जाने लगे। और राजसूय और अश्वमेध यज्ञ की बात करें, मोर एलेबोरेट सेक्रीफाइसेस जैसे राजसूय और अश्वमेध ये परफॉर्म किए जा रहे थे चीफ और किंग्स के द्वारा। तो जैसा कि मैंने बताया सिक्स सेंचुरी वाला जो टाइम पीरियड है, सिक्स सेंचुरी बीसी वाला टाइम पीरियड, ये अपने आप में एक ऐसा टाइम था जहाँ पे क्योंकि लोगों की जो लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड है ये बढ़ रहा था, लोगों की वेल्थ भी बढ़ रही थी, तो इस तरीके से ये जीवन की, जीवन के क्या अर्थ हैं, क्या पॉसिबिलिटी रहेगी डेथ के बाद, इन चीज़ों को, फिलोसॉफिकल चीज़ों को समझने का प्रयास ज़्यादा लोगों के द्वारा किया जाने लगा और लोग काफ़ी क्यूरियस भी थे इन चीज़ों को जानने में। तो न्यू क्वेश्चंस की इमरजेंस होने लगी, जिसमें से एक सवाल रीबर्थ का भी था, क्या रीबर्थ जो है ये पास्ट एक्शंस के कारण होता है। ये इश्यूज काफ़ी हॉटली डिबेटेड थे, आज भी हैं। Thinkers जो है ये कंसर्न थे कि किस तरीके से नेचर को अल्टीमेट रियलिटी के रूप में प्रदर्शित किया जा सके, और बाकी जो लोग हैं खास करके आउटसाइड द वैदिक ट्रेडिशन, तो लोगों ने यह भी माना कि क्या कोई सिंगल अल्टीमेट रियलिटी एग्जिस्ट करती है या नहीं। लोगों ने यह भी सोचने का प्रयास किया कि जो सेक्रीफाइजल ट्रेडिशन है क्या इनकी सिग्निफिकेंस है।
तो इन मुद्दों पर बहुत सारे डिबेट और डिस्कशन देखने को मिलते हैं। जैसे अगर हम बुद्धिस्ट टेक्स्ट की माने तो लगभग चौंसठ सेक्ट्स और स्कूल ऑफ थॉट का इमरजेंस देखने को मिलता है और यही सिक्स सेंचुरी बी सी वाला टाइम फ्रेम ही है ये। तो आप देख सकते हैं कि कितने बड़े लेवल पे यहाँ पे रिलीजियस अपहेवल है और जो डिस्कशन है, जो फिलोसॉफिकल मुद्दों का डिस्कशन है, ये भी काफ़ी परजोर तरीके से देखने को मिला। जो टीचर्स हैं ये ट्रेवल करते थे जगह जगह पर, लोगों को कन्विंस करने का प्रयास करते थे, इवन आम जनता को भी समझाने का प्रयास करते थे कि उनकी फिलोसॉफी की क्या वैलिडिटी है और वो दुनिया को किस रूप में देखते हैं और किस रूप में समझने का प्रयास करते हैं। अब ये एक टर्म है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा, कुटाग्रशाला। तो कुटाग्रशाला ये आप इसे ऐसे ध्यान रख सकते हैं, जैसे कुटिया हट होता है तो उसी से एसोसिएटेड है। एक हट होता था जिसकी रूफ जो है ये पॉइंटेड होती थी, तो यहीं पे जो ट्रेवलिंग मेंडिकेट्स थे ये रुकते थे और फिलोसॉफी का डिस्कशन भी चलता था। अब अगर कोई फिलोसोफर है और वो दूसरे फिलोसोफर को अपनी बात कन्विंस करने में सक्षम होता है, सक्सीड होता है, तो फिर ये इसके फॉलोअर बन जाते थे। बहुत सारे फिलोसोफर्स ने इंक्लूडिंग महावीर स्वामी एंड गौतम बुद्धा और वेदास की अथॉरिटी को क्वेश्चन किया। इन्होंने यह भी इंडिविजुअल एजेंसी को भी एम्फेसिस करने का प्रयास किया। इसका मतलब यह है कि मेन और वुमेन को सजेस्ट किया किया जा सके कि वो लिबरेशन को प्राप्त कर सकते हैं, वर्ल्डली एग्जिस्टेंस के ट्राइब्यूलेशन और ट्रायल से लिबरेशन पा सकते हैं। अब उपनिषद से यहाँ कुछ वर्सेज लिए गए हैं और ये छांदोग्य उपनिषद से हैं। टोटल उपनिषद 108 हैं, जिसमें से 10 मेजर है, जिसमें से एक छांदोग्य उपनिषद है और सिक्स सेंचुरी बी सी में ये कंपाइल है। देखिए इसमें क्या है, क्या दो वर्सेज हैं बेसिकली यहाँ पे। पहला है the nature of the self, यानी जो सेल्फ ऑफ माइंड है ये मेरे हार्ट में लाई करता है, पैडी और बार्ले और मस्टर्ड या मिलेट से भी छोटा है और ये अर्थ से भी बड़ा है। Greater than the intermediate space, greater than heaven, greater than these worlds. तो बेसिकली यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया कि किस तरीके से जो सेल्फ ऑफ माइंड है ये सुप्रीम है। इसके बाद ट्रू सेक्रीफाइस की बात की गई है, यानी सबसे बड़ा सेक्रीफाइस क्या होगा यहाँ पे, तो जो विंड है इसे ट्रू सेक्रीफाइस बताया गया है। क्यों? क्योंकि जब विंड ब्लो करती है तो सभी को पवित्र करती है, सेंक्टिफाई करती है, इसलिए ये एक सेक्रीफाइस है। ना ये सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से समझिएगा। बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो है ये किस तरीके से प्रिपेयर किए गए और प्रिजर्व किए गए, यहाँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हम कवर करने वाले हैं, इसलिए इस सेक्शन को देखिए। सबसे पहले अगर हम बात करें बुद्ध की, तो बुद्ध या बाकी जो और अन्य दार्शनिक हैं, इन्होंने ऑरली पढ़ाया, ऑरली चीज़ों को समझाने की कोशिश की और ये चीज़ें हमें पता है डिस्कशन और डिबेट के माध्यम से होती थी। मैन और वुमेन या चिल्ड्रंस भी इन डिस्कोर्सेज को यानी इन प्रवचनों को अटेंड करते थे और इन चीज़ों को डिस्कस करते थे, जो वो सुनते थे उन्हें समझने का प्रयास करते थे। और बुद्धाज के जितने भी स्पीसीज थे जितने भी स्पीचेस थे इन्हें कभी भी उनके लाइफ टाइम में नहीं लिखा गया, यानी उनके जीवन काल के दौरान इन चीज़ों को रिटन डाउन नहीं किया गया। लेकिन इनकी डेथ के बाद, यानी आप कह सकते हैं fifth to fourth century BC में उनकी जो टीचिंग्स हैं, यानी उनके जो उपदेश हैं, उन्हें कंपाइल किया गया इनके डिसाइपल्स के द्वारा, यानी शिष्यों के द्वारा, at a council of elders और सीनियर मॉन्क एट वैशाली। तो वैशाली में सीनियर मॉन्क्स के द्वारा कंपाइल किया गया। तो आपने पढ़ा भी होगा बुद्धिस्ट काउंसिल के बारे में। इन काउंसिल्स का एक इंपॉर्टेंट पर्पस भी यही होता था कि जितने भी टीचिंग्स हैं उन्हें कंपाइल किया जा सके। अब ये जो कंपाइलेशंस हैं ये त्रिपिटक के नाम से जाने जाते हैं, या अगर आप पाली में कहें तो पाली वर्ड होगा त्रिपिटक। तो त्रिपिटक का क्या मतलब है? थ्री बास्केट। थ्री बास्केट्स हैं और ये डिफरेंट तरह के टेक्स्ट को होल्ड करते हैं। सबसे पहले ये ओरली ही ट्रांसमिटेड किए गए, यानी टीचर्स अपने शिष्यों को, और फिर इस तरीके से ये चीज़ें ओरली ट्रांसमिट हुई। बाद में फिर इन्हें रिटर्न डाउन भी कर दिया गया। अब ये तीन पीटक कौन से हैं, ये इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं आपसे। तो सबसे पहले आता है नाम विनय पीटक का, फिर आता है अभिधम्म पीटक का, और इसके बाद सुत्त पीटक। तो अगर विनय पीटक की बात करें तो विनय पीटक में रूल्स और रेगुलेशन है। ध्यान रखिएगा ये विनय पीटक में क्या है, तो रूल्स और रेगुलेशन है। कहाँ के रूल्स और रेगुलेशन? तो जो मोनेस्टिक ऑर्डर हैं या जो जिन्होंने भी संघ को ज्वाइन किया है, संघ का मतलब, संघ का मतलब है मोनेस्टिक ऑर्डर, जिस चैत्या के बारे में हमने पढ़ा है, चैत्या विहार, इन चीज़ों के विषय में। तो विनय पीटक में यही रूल्स और रेगुलेशन है, किस तरीके से एक मोंक के क्या-क्या बाउंडेशंस हैं या फिर क्या-क्या चीज़ें वो एंजॉय कर सकते हैं, इन चीज़ों के विषय में है। जबकि जो बुद्धाज की टीचिंग है ये सूत्र पिटक में शामिल है। सूत्र का आप एसोसिएट कर सकते हैं इसे सूत्र के साथ, ओके। संस्कृत का वर्ड ही है, बस पाली में उसे अलग तरीके से लिखा जाता है। और इसके बाद अगर बात करें अभिधम्म पिटक की, तो जो भी फिलोसॉफिकल मैटर्स हैं, जो भी फिलोसॉफिकल मुद्दे हैं, उन्हें डील किया गया अभिधम्म पिटक के अंदर। अब प्रत्येक पिटक के अंदर बहुत सारे इंडिविजुअल टेक्स्ट भी हैं और इन बुद्धिस्ट और आगे चल करके ये जो टेक्स्ट हैं उन पे कमेंट्रीज भी लिखी गई हैं बुद्धिस्ट स्कॉलर के द्वारा, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अलग-अलग तरीके से सिविल सर्विसेज में बार-बार पूछा जाता है इन कमेंट्रीज के विषय में। अभी यहाँ पे देखिए दो और टेक्स्ट हैं, दीपवंश और महावंश। तो बुद्धिज्म जब न्यू रीजन्स में पहुंचा, जैसे श्रीलंका में जब ये पहुंचा, तो दीपवंश और महावंश जैसे क्रोनिकल्स भी लिखे गए। अब इनमें क्या है, तो बुद्धिज्म की रीजनल हिस्ट्रीज के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से श्रीलंका में, जैसे अगर श्रीलंका का हम एग्जांपल लें तो किस तरीके से यहाँ पे बुद्धिज्म फैला, या और भी कौन-कौन सी रिलेटेड चीज़ें हैं बुद्धिज्म से एसोसिएटेड, इन चीज़ों को शामिल किया गया दीपवंश और महावंश में। बहुत सारे जो वर्क्स हैं इनमें बायोग्राफी भी शामिल है बुद्धा की, और अलग-अलग बायोग्राफीज में कुछ वेरिएशंस भी हैं, और कुछ टेक्स्ट जो पाली में लिखे गए उन्हें बाद में संस्कृत में भी शामिल किया गया, संस्कृत में भी लिखा गया। और बुद्धिज्म जब अन्य क्षेत्रों में फैला, जैसे ईस्ट एशिया में, तो जो फाहियान है या ह्वेनसांग जो है, इन पिलग्रिम्स ने इंडियन टेक्स्ट को या इंडियन बुद्धिस्ट टेक्स्ट को चाइना भी ले जाने का प्रयास किया।
अब डेफिनेटली न्यू रीजन में लोग न्यू आइडियाज़ को लेकर के जा रहे हैं तो ट्रांसलेशन भी किया गया होगा। तो चाइना या अन्य ईस्ट एशिया के देशों में जहाँ पे भी बुद्धिज़्म फैला, स्कॉलर्स के द्वारा ट्रांसलेट भी किया गया। इंडियन बुद्धिस्ट टीचर ने भी खुद भी बहुत सारी यात्राएं की ताकि टेक्स्ट वगैरह को बुद्ध, बुद्धा के टीचिंग्स को डिसेमिनेट किया जा सके। देखिए यहाँ पे सोर्स थ्री में फेटलिस्ट एंड मेटेरियलिस्टिक का डिस्कशन है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट है। फेटलिस्ट और मेटेरियलिस्ट में क्या फ़र्क है और ये किस तरीके से एसोसिएटेड है, तो ये बेसिकली एक सुत्त पीटक से ही लिया गया है। सुत्त पीटक के विषय में अभी हमने पढ़ा था। तो एक तरीके का कन्वर्जेशन है किनके बीच, अजात शत्रु जो कि मगध के रूलर हैं और बुद्धा के बीच। तो क्या है डिस्कशन ये, अजात शत्रु एक बार गौतम बुद्धा को विजिट करते हैं और दूसरे टीचर मखली गोसाल के बारे में बताते हैं। अब मखली गोसाल की क्या टीचिंग थी, तो मखली गोसाल एसोसिएटेड है आजीविका सेक्ट के साथ। अगर आप आजीविका सेक्ट को समझेंगे तो आप बेहतर रूप में समझ पाएंगे कि मखली गोसाल के क्या आइडियाज़ थे। तो ये एक तरीके का नास्तिक स्कूल माना जाता है, यानी, अ, हेट्रोडॉक्स सेक्ट कहलाता है, जो बिलीव करता है किसमें, नियति में। नियति का मतलब क्या है, फेट में, लक जिसे कहा जाता है। तो बेसिकली एक लाइन में अगर आप याद रखना चाहें आजीविका सेक्ट के आइडियाज़ के बारे में, बिकॉज ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनका कहना है कि ह्यूमन एफर्ट्स है नो कॉन्शियसनेस, कोई परिणाम नहीं है ह्यूमन एफर्ट्स का, यानी एक तरीके की ये एक, अ, डिटर्मिनिस्टिक डॉक्ट्रिन है, यानी ऑलरेडी चीज़ें डिटरमाइंड है। और इनका कहना है, ये सिंपली एक लाइन में कहते हैं कि जो कर्मा है ये एक फॉलिसी है, ठीक है, कर्मा डॉक्ट्रिन को ये फॉलिसी मानते हैं। हालांकि इनका कहना है कि कर्मा और ट्रांसमाइग्रेशन एग्जिस्ट तो करता है, बट ह्यूमन एफर्ट का इसमें कोई रोल नहीं है। ह्यूमन अपने कर्मा को चेंज नहीं कर सकता है और ट्रांसमाइग्रेशन में कोई एफर्ट ह्यूमन नहीं ला सकता है। तो ये बेसिकली है नियति या आजीविका सेक्ट के विषय में एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा और नाम भी ध्यान रखिएगा, मखली गोसाल एसोसिएटेड है आजीविका सेक्ट के साथ। तो अभी जो मैंने आपको बात बताई वही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है, क्या कि though the wise should hope by this virtue by this penance I will gain karma. तो वाइज जो है ये होप करके चलते हैं कि वो कर्मा गेन करेंगे, जबकि जो मूर्ख हैं यह भी वही चीज़ सोचते हैं, uh, should by the same means hope to gradually rid himself of his karma, neither of them can do it. ना ही अब दोनों में कोई भी, uh, सक्षम नहीं होते इस काम को करने में। जो प्लेजर और पेन है ये मेजर किया जाता है और इसे अल्टर नहीं किया जा सकता, बदला नहीं जा सकता संसार के कोर्स में, यानी ट्रांसमाइग्रेशन में। ना ही इसे कम किया जा सकता है, ना ही ज़्यादा किया जा सकता है। यानी आप साफ तौर पे कह सकते हैं कि इनका कहना है कि human efforts have no role in karma and transmigration. जैसे और ये एग्जाम्पल भी देते हैं किस तरीके से जब आप एक बॉल को स्ट्रिंग से, अ, थ्रो करते हैं तो ये फुल लेंथ में अनवाइंड करता है, तो इसे फिर चेंज नहीं किया जा सकता। उसी तरीके से जो मूर्ख है या जो समझदार है दोनों ही course and make an end of sorrow. तो बेसिकली जो कर्मा कर्मा थ्योरी है उनमें ह्यूमन एफर्ट का कोई रोल नहीं है, ये आजीविका सेक्ट के आइडियाज़ हैं, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। हालांकि मैंने ये सोचा था कि जब हम सिक्स फिलोसफीज़ को डिस्कस करेंगे एंशिएंट इंडिया का, उसी टाइम पे इन चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे, बिकॉज ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिविल सर्विसेज का भी फेवरेट है, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं और सी डी एस वगैरह में भी काफ़ी सारे सवाल आए हैं। तो हालांकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी इस टॉपिक के हम नहीं कवर करेंगे, एक साथ हम कवर कर लेंगे। अभी देखिए एक और इंपॉर्टेंट आइडिया है और वो क्या है, चार्वाक स्कूल। चार्वाक स्कूल जिसे कहा जाता है लोकायत, नाम ध्यान रखिएगा, चार्वाक या लोकायत। अब लोकायत नाम से समझते हैं, लोकायत, लोक का मतलब क्या होता है, दुनिया होता है, वर्ल्ड होता है। तो लोकायत फिलोसॉफी वर्ल्डली आइडियाज पर बात करती है, यानी एक तरीके की मेटेरियलिस्टिक आइडिया है। और इन्होंने भी, अ, वेदर्स की अथॉरिटी को चैलेंज किया है। और अगर एक लाइन में हम इनके आइडियाज़ को समझें तो इनका कहना है कि एकलौता गोल जो ह्यूमंस का है वो क्या है, to enjoy pleasure and avoid pain. तो ये जो है चार्वाका फिलोसॉफी है, ध्यान रखिएगा। चार्वाका फिलोसॉफी से किनका नाम एसोसिएटेड है, अजित केसम्बलीन का, ये ध्यान रखिएगा, ये भी पूछा जाता है तो इंपॉर्टेंट है। चार्वक या लोकायत स्कूल कह लें, नाम से आप ध्यान रखेंगे तो काफ़ी आसानी से आपको याद रह जाएगा। लोकायत का मतलब मेटेरियलिस्टिक, तो यही बात है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। There is no such thing O king as alms और सेक्रीफाइस, यानी कोई भी चीज़ नहीं है कि जो दान दक्षिणा या सेक्रीफाइस वगैरह जो ऑफरिंग किए जाते हैं, इनका कोई, अ, औचित्य नहीं है इस संसार में। A human being is made up of four element, चार तत्वों से मिलकर बना होता है। और जब ह्यूमन बीइंग डाई कर जाता है तो उस टाइम पे जो अर्थ, अर्थ है, in him returns to the earth, यानी वापस वो मिट्टी में मिल जाता है। The fluid to water, the heat to fire, the wind to air and his senses pass into space. तो ये बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनके जो सेंसेज हैं ये वापस स्पेस में चले जाते हैं। तो अब देखिए चार्वाका फिलोसॉफी को अगर हम बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स के माध्यम से देखना चाहें तो बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स में चार्वाका स्कूल को अब पार्ट माना गया है, किसका पार्ट, तो एक तरीके से वांडरिंग रिलीजियस ग्रुप का पार्ट, और नाम दिया गया है श्रमण का। अब श्रमण मैं क्यों बता रहा हूँ, बिकॉज ये सिविल सर्विसेज का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। श्रमण का मतलब क्या होता है, श्रमण का मतलब होता है सीकर, या आप कह लें चीज़ है लोकायत के विषय में, और जिन्हें मेटलिस्ट के रूप में डिस्क्राइब किया जाता है।
तो यही एसेट।
हालांकि इनके जो टेक्स्ट हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाए और यही है कन्फ्यूजन का भी कारण। बहुत, अ, सारी बातें हैं इनमें जो बहुत ज़्यादा अच्छे रूप में क्लियर नहीं हो पाई हैं। देखिए इस सेक्शन से ढेर सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, बट आप हिस्ट्री प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ हमने बुद्धिज्म को कवर किया है और उसी टाइम पे ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हमने ऑलरेडी कवर किए हैं। नेक्स्ट हमारा डिस्कशन होगा the message of Mahavir Swami के ऊपर। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।